सर सबसे पहले आपको पुना इस शेयर पर देख कर अठारमी लोकसभा में जिस तरीके से पुना आपको ये जिम्मेदारी मिली है हम सब का सर सतरवी लोकसभा का एक अपना अनुभव है उस वक जिस तरीके से आपने महिलाओं को और युवाओं को ऐसे सांसर जो पहली बार चुनकर आए सर उनको आपने प्रोचसाहित करने का काम किया सामने से आपने उनको मौका देने का काम किया सर इस बार मेरी पार्टी में भी महिलाओं और युवाओं की तादाद है उमीद मैं यही रखूँगा कि उनको भी आप उसी तरीके से मौका देंगे मेरे नेता मेरे पिता अधनिय राम विलास पासवान जी के विचारों को लेकर हमारी पार्टी आगे बढ़ने का काम कर रही है आपने पिछले पांस साल में साल इन तमाम विचारों को इस सदन में रखने का मौका दिया और इस बात को सर कहने में मुझे कतई कोई संकोच नहीं है कि आपके द्वारा जो फैसले पिछले पांस सालों में लिए गए उसने सम्विधान की मर्यादा को बढ़ाने का काम किया और लोग तंत्र को और मजबूती देने का काम किया सर हम लोग चुनाओ बहार लड़कर आ गए है मैं तमाम साथियों से यही आगरा करूँगा कि जहां चुनाओ लड़ना था हम लोग लड़ चुके हैं अब हम सब की जिम्मेदारी है कि अपने अपने छेत्र के मुद्दो को हम लोग यहां पर रखें और अपने देश को आगे लेकर जाने की जिम्मेदारी के साथ हम लोग यहां पर कारे करने का प्रयास करें सर आज सिर्फ आपको बधाई देने के उद्देश से हम लोग खड़े हुए हैं पर हाँ कई बार जब विपश्च के द्वारा कई बाते कही जाती हैं मैं इतना भी मैं जरूर आगरा करूँगा कि जब एक उंगली आप किसी की तरफ उठाते हैं तो बाकी उंगलियां आपकी तरफ उठती हैं जब आप सक्तापक से किसी एक आचरन की उमीद रखते हैं तो वही उमीद हम लोग भी आपके राज्य में उसी आचरन की उमीद रखते हैं कई राज्यों के ऐसे उधारने मैं नाम देना नहीं चाहूंगा पर जब आप स्पीकर के पत की बात करते हैं तो क राम कर रहे हैं। ऐसे मैं सर्थ इस उमीद के साथ कि अगले पांस साल आपका नेत्वेत आपका मार्दर्शन उतनी ही खुबसूर्ती से हम लोग को मिलता रहेगा जैसे पिछले पांस सालों में मिला। मैं एक बार फिर से अपनी पार्टी की तरफ से लोग जन शक्ति पार्टी राम विलास की तरफ से आपका पुना स्वागत करता हूँ। पिछले पांस साल के लिए आपको बधाई देता हूँ और अगले पांस साल के लिए आपको शुब कामना देता हूँ। धन्यवाद स्री